अंडा तवा मसाला बनाने के लिए हम छै अंडे ले लिए इसको हम बॉयल करेंगे और मसाला हमारा कुछ ऐसा है इसमें तीन हडी मिर्च है एक इंच अद्रक का टुकड़ा है दस बरा लेसुन है एक हडी मिर्च हमने फाइन चौप करके रखे है वान टेबिल स्पून कोरियंडर पाउडर वान टी स्पून कश्मीरी रेड चिली पाउडर वान टी स्पून टर्मरिक पाउडर वान टेबिल स्पून नॉर्मल ड्राई रेड चिली पाउडर दो बरे साइस ओनियन को फाइन चौप करके रखे है सौल्ट अपने स्वात के अन तो रेसिपी शुड़ू करते हैं, पहले हम 6 अंडे को उबाल लेंगे, इसको हमें hard boil करना है तो अब अंडा उबालने का तरीका तो अब सभी को पता ही होगा, चलिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिये नमक डालने से हमारा पानी का जो boiling temperature वो थोड़ा बढ़ जाता है इससे अंडा प्रॉपर तरीका से hard boil होता है और पील करने के time ये बहुत ही help होता है जब तक अंडा उबाल रहा है तब तक हम एक paste बना लेंगे एक grinding jar में तीन हरी मीर्च, एक इंच अद्रक, दस बरल एसोन और handful फ्रेश कोड़ी अंड़ डालके एक paste तयार कर लेंगे अभी गैस पे एक तावा रखके उसमें mustard oil डालेंगे oil गरम हो जाने के बाद हम उसमें अंडा fry कर लेंगे oil हमारा गरम हो गया, अभी हम इसमें थोड़ी नमक डालेंगे, थोड़ी हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा red chili powder डालेंगे और हमारा chopped किया हुआ हरी मीर्च डाल देंगे अभी इसमें हम हमारा boil अंडा सब को हम बीच से कट करके रखे है, सब को हम fry करेंगे अंडा दो तरफ से fry हो गया, अभी हम सब को एक प्लेट में निकाल लेंगे अब दूसरा step शुरू करेंगे, वो सेम तावा में हमारा chopped प्याज को डाल देंगे और उसको हम translucent होने तक fry करेंगे प्याज fry हो गया, अभी हम पहले जो paste तयार करके रखे थे वो डाल देंगे अभी एक टोमाटो का puree डाल देंगे और सब को अच्छे से mix करेंगे इसको हम medium flame में ढखकर पकाएंगे करीब 3-4 मिनिट तक 4 मिनिट के बाद हम उसमें हमारा dry मसाला डाल लेंगे half teaspoon healthy, one tablespoon red chili powder, half teaspoon Kashmiri red chili powder, one tablespoon coriander powder अभी सबी तमाम चीजों को अच्छे से mix करेंगे और ठककर पकाएंगे जब तक हमारा मसाला से oil ना release हो जाए अगर आपको लगड़ा है कि मसाला भूंते भूंते थोड़ा dry हो गया है तब आप उसमें थोड़ी पानी add कर लेना पानी add करने से मसाला आपका जलेगा नहीं, नहीं तो मसाला तावक की नीचे से जल सकता है मसाला अच्छे से कुक हो जाने के बाद हम उसमें salt डालेंगे अपना स्वात का अनूसर एक टीस्पून एक मसाला डाल देंगे यह एक मसाला मेरा घड का बना हुआ होममेड है अगर आपको रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्षन में बताना अभी हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे करिब एक दो मिनिट तक दो मिनिट के बाद हम हमारा फ्राइड अंडा डाल देंगे एक एक करके और ठकके बोद साइट मसाला के साथ पकाएंगे तो अब हमारा टिस्टी टिस्टी अंडा तावा मसाला एक दम बढ़िया से तयर हो गया है अब देखी सकते हैं मुझे कुछ बतानी की भी जरूरत नहीं है कितना जबरदस्त बना है बस कुछी मिन्टों में अब हम गार्निश कर लेते हैं मैं इसके उपर थोड़ा करम मसाल और फ्रेश कोडियांडर से गानिश किया है और थोड़ा सा कसूरी मेती भी मैंने उपर से डाल देया कसूरी मेती डालने से इसका टेस्ट और भी मज़ेदार खतर ना काएगा आप खाएंगे तो फिदा हो जाएंगे ये तावा अंड़ा मसाला इतना टेम्टिंग बने है कि मैं क्या बताओ मुझे कुछ बतानी की भी जरुरत नहीं आप खूद ही देख सकते हैं अभी डिश प्लेट आउट कर लेते हैं और देखिए कितना ब्यूटिफुल बना है मुझे कुछ कहने की भी जरुरत नहीं है घड में जरुर बनाना और मुझे आपका फीडबैक यूटूब कमेंट बॉक्स में जरुर श्यार करना आप मुझे इंस्टाग्राम एकाउट में भी टैक कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही मिलेंगे फिर कही ना कही कभी ना कभी जरा दूर सही जरा देर सही लेकिन मिल प्रेंगे जरूर। प्रेंगे जिल्साखी करते हैं